जी क्वेश्चंस ओके, अगर समझ आ रही है तो वंडरफुल। और I guess कि आप लोग कल मैंने एक टास्क असाइन किया था और आप वहां पर फिर स्ट्रक हो गए होंगे फिर एक जगह जाकर, और वहां से फिर निकले, कोई निकलने की कोशिश भी हुई वहां से, क्या रहा
तो वहाँ पे कंपनी का नेम और वेबसाइट का नेम बताना था।
बताना था, तो वेबसाइट तो थी नहीं, कंपनी का नाम, कंपनी तो हम बना लेते हैं उसी वक्त।
तो ये टैक्स आईडी वगैरह कैसे बनाते हैं?
क्या जी
मैंने सर ना, मैंने रात ट्राई किया था, मैंने एक अपना यानी कि कंपनी रजिस्टर नाम कराया सैंड ग्रेन के नाम से ना, सैंड ग्रेन सोल्यूशन के नाम से। तो एंड पे जाके यानी कि वो सारा मैंने आई पेज पे जाके किया ना, आई पेज होस्टिंग, क्योंकि मैं दो साल पहले उनकी होस्टिंग यूज़ करता रहा था।
जी,
तो
अच्छा अच्छा, वहां से आपने माशाल्लाह कर लिए, बहुत जबरदस्त।
हाँ, तो तो मेरे पास एक अपनी पहले, क्योंकि मैं ई कॉमर्स चला रहा था दो हज़ार अठारह में, तो मैंने वही उस पर लिख दिया था। लेकिन वो थी वो वैसे एक।
अच्छा अच्छा जी, ये तो बहुत अच्छा हो गया कि you just pass on with the thing. अच्छा, बाकी लोग जो स्ट्रक हुए होंगे और स्टिल वहीं पर हैं, कल हमने डिस्कस ये किया था कि एफिलिएट मार्केटिंग होती है, तो एफिलिएट मार्केटिंग के लिए हमें साइन अप करना था। दो साइट्स शेयर की थी हमने, इनमोशन और इलेवन टू डॉट कॉम, उन वहाँ पे साइन अप करना था। तो दोनों पे एक ही प्रॉब्लम आई आपको कि अलग अलग रहा, क्या ख्याल है?
सर ईटैम्प डॉट कॉम का था वो, साथ में ईटैम्प डॉट कॉम का भी ऑप्शन दे रहा था, मतलब ईटैम्प डॉट कॉम का।
किसका? हाँ हाँ हाँ
उसका इमोशन के साथ कोई।
हाँ, एक्चुअली मैंने आपसे अर्ज किया था कुछ कंपनीज बैक एंड के ऊपर में होती हैं, वो उनके साथ कनेक्ट करवाते हैं, तो वो उनकी वो कंपनी है।
पहले वहाँ पर लॉगिन करो।
फिर यहाँ पर आओ, तो फिर पीछा नहीं किया उसका, क्या रहा?
जी जी।
सर मोशन पे किया था, नहीं हुआ, नहीं हो रहा था साइन अप।
सर वहाँ पे वो बता रहा था अपना अकाउंट बनाया यहाँ पे, लेकिन वो कुछ समझ आ रही थी, समझ नहीं आ रही मुझे कोई।
अच्छा अच्छा, अब ये जो ग्लिच थी, इस ग्लिच में तो मैं क्योंकि इंटेंशनली, अच्छा ये ग्लिच तो मैंने आपको इंटेंशनली दिया था। बीइंग ए डिजिटल मार्केटर हमने इन सबसे गुजरना है कहीं ना कहीं, तो अब वहां पे कुछ क्वेश्चंस होंगे, तो हमने क्या करना होता है, कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे हैं जो आपको समझ आ गए और आपने सुन उनको डील आउट कर लिया किसी तरीके से, या ये हुआ कि जी समझ आ गई यार ये चीज है ही नहीं, जैसे वेबसाइट है तो आपने कहा जी वेबसाइट तो मेरे पास नहीं है तो सॉरी I just quit. अच्छा, कुछ बातें ऐसी होंगी जो समझ नहीं आई होंगी वहां पर हमसे कोई ऐसा सवाल, तो जो ऐसे सवाल होते हैं इनका तरीका ये रहता है कि इनको आपने नोट डाउन करना है और उसको क्वेश्चन को शेयर करना है। तो अगर मेरे पास उसका आंसर होगा तो मैं उसका आंसर फौरन आपको कर दूंगा, समटाइम्स मेरे पास आंसर नहीं है मैं उसको देख कर फिर आपको आंसर कर दूंगा।
क्लियर हो गई जी बात? क्योंकि एक्चुअली जो प्लेटफॉर्म्स है ना, ये जैसे मैंने आपसे कल अर्ज की थी, हर प्लेटफॉर्म का तरीका अलग, आपको दो प्लेटफॉर्म्स दिए, दोनों का तरीका अलग, और फिर तरीका अलग, और फिर चेंज होती रहती हैं चीजें। यानी अगर एक शख्स ने तीन महीने पहले साइन अप किया है, अब वो साइन अप की ऑप्शंस बदली हुई होंगी, वहां पर रिक्वायरमेंट्स बदली हुई होंगी, कंपनीज मेच्योर होती जाती है ना, तो डे बाय डे उनकी वो रिक्वायरमेंट्स, उनके प्रोसेस बदलते चले जाते हैं। तो इसलिए ये कोई बॉदरिंग वाली नहीं, हमने वहां पे तवज्जो से उसको इस सोच से कि मैंने करना है। ओके, आज थोड़ा सा कुछ चीजों में हम प्रैक्टिकल की तरफ चल रहे हैं, तो मुझे जरा ये इंश्योर कीजिएगा कि आप लोग इंटरनेट का आपको एक्सेस है सबको और आप ओपन कर सकते हैं साइट को। इंटरनेट नहीं है, नहीं तो नहीं है का हल। अच्छा
मैंने कनेक्ट करवाया था तो पासवर्ड ज़्यादा मुझे पीछे से।
हाँ, लेकिन वो एक्चुअली हमारे पास हमारा ना मैक एड्रेस बेस्ड है, तो वो यानी आपका हम एड्रेस सेव करते हैं उसमें, तो वो आपकी मशीन पे तो चलेगा, किसी और मशीन पे नहीं चलेगा। ओके, तो मुझे ऑनलाइन दोस्त बताइए जी, सब के पास में एक्सेस है इंटरनेट का और डेटा नहीं? डेटा नहीं है, आपको भी प्रॉब्लम है, आपके साथ भी डेटा की इशू है, आपके पास में नहीं है। जरा मुझे जो दोस्त ऑनलाइन है वो भी जरा मैसेज में बता दें जी कि they have. Okay fine. Before to next session हमने ये करना है कि यहाँ पे एक्चुअली जी क्लास से पहले आकर इंटरनेट के जो दोस्त होते हैं, मैं आपको वो क्लास से पहले मौजूद होते हैं हमारे, इस वक्त में नहीं होते, तो सर्विसेज में शायद आपको भी मिल ना सकें। तो अभी तो आप जरा तवज्जो इधर कर लीजिएगा, और कल भी इंशाल्लाह जिनको कनेक्शन इशू, जिन्होंने पहले से कनेक्टेड है हमारे साथ, वो तो वंडरफुल है, जो कनेक्टेड नहीं है और नहीं हो सकते तो उनके लिए फिर रिक्वेस्ट ये है कि वो क्या करेंगे, नेक्स्ट सेशन में आने से पहले कनेक्ट करवा लेंगे। ओके, अच्छा करवाया है, बस ठीक, वंडरफुल।
तो मैंने भी अभी करवाया। अभी अभी करवाया।
ओके जी, हमने एक सा हमने यहाँ पे सेशन जब क्लोज किया था तो हमने कहा था जी we have inbound marketing, outbound marketing और फिर difference between social media management and marketing. तो Inbound और आउटबाउंड मार्केटिंग स्लाइड्स का रिव्यू यानी रिविजिट करते हैं इसको। Inbound मार्केटिंग में हमने ये सीखा था कि this is the way or a methodology that attracts customers by creating valuable content. ऐसी चीजें बनाकर जिससे कि हमारा कस्टमर जो है वो हैप्पी हो और वो हमसे कनेक्ट हो जाए या उसके लिए कोई बेनिफिशियल बेनिफिट हो, उसके लिए उसके लिए कोई बेनिफिशियल चीज हो, उनको क्रिएट करना और उनको शेयर करना, इससे this is inbound marketing. जिसके लिए हमने कहा था कि कोई आप पीडीएफ्स बना लेते हैं, आप क्लास में Digital Marketing की क्लास, Digital Marketing की क्लास में ही हैं आप, अच्छा प्लीज, तो आपने तवज्जो ज़रा इंशाल्लाह देंगे तो समझ में आएगी। ओके जी, हम ये बात कर रहे हैं कि जी डिजिटल जब Inbound मार्केटिंग हो रही होती है तो कोई आर्टिकल शेयर कर देना फेसबुक पे, कोई वीडियो शेयर कर देना यूट्यूब पर, ये सब Inbound मार्केटिंग होती है। जो फ्री में हम फ्रीबीज दे रहे होते हैं ना लोगों को, ये Inbound मार्केटिंग के लिए होता है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं आपसे कनेक्ट जरूर होता है। आपके बारे में आप उसको दो तीन चार मरतबा कोई चीज फ्री में दे देते हैं, कोई बेनिफिट दे देते हैं, तो वो जरूर आपसे कनेक्ट किसी न किसी तरीके से हो जाता है। और आउटबाउंड मार्केटिंग ये होती है कि जो हम एड्स रन करके लोगों को अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ, ये आउटबाउंड मार्केटिंग है। वो टीवी एड्स हों, वो रेडियो एड्स हों, वो डिजिटल मीडियम पे, सोशल मीडिया पे एड्स हों, फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, इंस्टाग्राम पे, ये सब जो है क्या कहलाती है हमारी आउटबाउंड मार्केटिंग। और वैल्यूड कंटेंट शेयर करके जो मार्केटिंग की जाती है वो Inbound मार्केटिंग होती है। और सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन भी किस में फॉल करता है? Inbound मार्केटिंग में फॉल करता है। Okay ji, social platforms and their audience, ये कंटेंट क्योंकि आप लोगों से शेयर्ड है तो आप फर्दर तो इसको पढ़ेंगे। हमारे लिए ये स्लाइड थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, इसको मैं आपके साथ में देख रहा हूं। फिर हमको एक टास्क की तरफ जाना है। Use of social platform as sources of news, यानी जो एक न्यूज को इदारा है उन्होंने एक सर्फिंग की है, एनालिसिस किया है और उसकी बिना पर उन्होंने तो ये बतला ही रहे हैं, यहाँ पर पता ये चल रहा है कि हमारी जो ऑडियंस है वो किस किस प्लेटफॉर्म पे कितनी है। अच्छा ये forty four percent on Facebook, ये सिर्फ हंड्रेड में से डिवाइड नहीं किया गया, हर एक को हंड्रेड में से लिया गया है। अगर हम अपनी सारी पॉपुलेशन का अंदाजा देखें, उस जितनी पे ये टेस्ट किया गया है उनकी पॉपुलेशन का अंदाजा करके हमने कहा कि अच्छा उनमें से इतनी पॉपुलेशन जो है फोर्टी फोर परसेंट वो यूज करेंगे। तो आप देखा होगा कि जो फेसबुक पे वो इंस्टाग्राम पे भी है, तो ये ऐसा नहीं है कि वो डिवीजन की गई है, बल्कि हंड्रेड में से देखा गया कि अगर हम देखें हमारी सारी पॉपुलेशन, कितनी पॉपुलेशन इंस्टाग्राम पे है, कितनी ट्विटर पे है, क्योंकि एक शख्स एक से ज्यादा प्लेटफॉर्म्स पे एट अ टाइम चल रहा है। तो हमें पता ये चला, इससे डिसीजन क्या लेना है हमने सबसे पहले ये देखकर, इसके माना कि ये वो जगह मुझे मालूम हो गई जहां पे मेरे प्रॉस्पेक्ट कस्टमर्स हैं। प्रॉस्पेक्ट कस्टमर्स उन्हें कहते हैं जिनसे हमें उम्मीद होती है कि ये हमारी चीज खरीद लेंगे। प्रॉस्पेक्ट्स उनको कहते हैं कि they can become our customer या हमारे क्लाइंट्स बन सकते हैं। तो हमें मालूम हुआ कि अच्छा ये वो जगह हैं जहां वो बैठते हैं। अंडरस्टैंड? अच्छा, अब इसके माना ये है कि फिर मैं यहां पहुंच सकता हूं ना, मुझे भी वहां होना चाहिए। अगर फेसबुक पे मेरी ऑडियंस है तो मुझे वहां होना चाहिए। एक बात यहाँ पे इंस्टाग्राम जैसे है, इंस्टाग्राम पे जो हमारी यंग ऑडियंस है, मैक्सिमम यंग ऑडियंस इंस्टाग्राम पे है, लाइक एटीन टू नीचे थर्टी के नीचे नीचे रखें तो ये ज्यादा ऑडियंस इंस्टाग्राम पे है। तो अगर किसी बिजनेस ने कैप्चर करना हो इनको तो वो इंस्टाग्राम पे फोकस करे। तो हमने ये सोचना, इससे डिसीजन लेना होता है as a company, as a business owner या एज एन इंडिविजुअल कि मेरे पास में क्या चीज मैं सेल करना चाहता हूं, उसकी ऑडियंस कहां पर होगी। उन प्लेटफॉर्म्स को इन वैल्यू से हमने ये फैसला करना है कि मुझे किस किस प्लेटफॉर्म पे होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक सेलर हूं जो कि Trainings बेचता हूं, Training वेंडर हूं, मुझे कहां होना चाहिए?
यूट्यूब
यूट्यूब पे होना चाहिए। अच्छा,
सर फेसबुक पे तो कितने पेजेस आए हैं?
फेसबुक पे भी होना चाहिए।
इंस्टाग्राम में भी होना चाहिए।
अब फंसाना नहीं है मुझे।
लिंक्डइन।
ये आप दोस्त जो ऑनलाइन है जी, ये भी इंशाल्लाह इसका आंसर करेंगे हमारे पास कि मैं एक Training वेंडर हूं, मैंने अब मुझे ऑडियंस बिल्ड करनी है, मैंने अपनी प्रोडक्ट सेल करनी है, तो मुझे कहाँ होना चाहिए? इंस्टाग्राम पे होना चाहिए, यूट्यूब, एक किसी एक पे होना चाहिए, कोई कहता है जी इन तीन पे होना चाहिए, तो वो तीन आंसर में कर लिखे, इस तरह आंसर कीजिएगा जी। ओके जी, आप लोग तो बोलें, जो हमारे पास लाइव ऑडियंस है यहाँ पर वो तो बोल सकती है directly.
YouTube and Instagram.
YouTube, Instagram,
Sir Facebook पे लाजमी नहीं, क्योंकि सर सबसे ज्यादा सर ये यूजर है सर वो फेसबुक का है।
Facebook पे लाजमी होना चाहिए। अच्छा, हमारी बात किस मेरी किसी भी जवाब के साथ में आपने ये नहीं फील करना कि यार इस ने क्रॉस कर दी मेरी बात।
नहीं सर, आर्गुमेंट आप पहले नहीं ज्यादा कर सकते,
हाँ हाँ, तो थोड़ा करना है, वो <laughs> टॉक शो वाला नहीं करना।
थोड़ा ही करेंगे।
अच्छा, फेसबुक आप देखिए, अक्सर ऑडियंस फेसबुक पे जब जाती है तो किस मिजाज से जाती है, किस ज़हन से जाती है?
Sir नहीं, ये लिटरेट पर्सन कम है वहाँ पे, लेकिन सर बहुत सारे
to learn something, एजुकेशन के लिए।
सर टाइम वेस्ट करने के
Training पेजेस हैं फेसबुक के ऊपर। Sir learning point of view
आप फरमा रहे हैं LinkedIn, अच्छा शाबाश, माशाल्लाह।
LinkedIn I think
अच्छा, एक यहाँ पे मैं जरा जो ऑनलाइन दोस्त हैं उनका भी जवाब थोड़े से देख लूँ। Facebook, YouTube, Instagram, okay, good approach. LinkedIn, Facebook, YouTube, Facebook, Insta, YouTube, शाबाश। Facebook, Instagram, Facebook, Instagram, Facebook अल्हम्दुलिल्लाह is common thing place. अच्छा, फेसबुक पे होना चाहिए, मेक it clear, Facebook पे जितना शख्स आता है वो आता है एंटरटेनमेंट के मिजाज से। जब वो थोड़ा सा लेजर टाइम चाह रहा होता है ना अपने लिए, उस वक्त में फेसबुक खोलता है, वो चाहे कासिम हो या एनीवन एल्स। जब वो थोड़ा सा रिलैक्स कुछ चाह रहा होता है ना कि यार ऐसे ही बस मैं थोड़ी सर्फिंग करूं यार बस, तो वो आता है फिर। अच्छा, अब वो कोई चीज खरीदने के जहन से नहीं आया हुआ, वो सिर्फ देखने के लिहाज से आया हुआ।
अस्सलाम वालेकुम सर।
वसलाम जी।
सर जैसे कि आप बता रहे हैं हम कौन से सोर्सेज को जो है यूज करते हैं, तो सर अगर हम लोग एक एज एन इंडिविजुअल के तौर पे हम हम लोग सोचें तो सर हम लोग इन सारे सोर्सेज को जो है ना अप्रोच करते हैं कि हम लोग इस टाइम तक इस चीज जो है ट्रेंडिंग पे आ रही है, हम लोगों ने कौन सी चीज यूज करनी है, तो मोस्टली हम लोग इन सारे सोर्सेज को एक्सेस करते हैं, क्विट तो किसी का भी नहीं करते।
अच्छा, इसी को मैं जरा थोड़ा सा जो टाइम इस पे आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो इसीलिए कर रहा हूँ कि ये सही से डिसीजन करना है, क्योंकि होता ये है कि हम शुरू तो सारी चीजें कर लेते हैं लेकिन फोकस नहीं होते, और हर जगह की ऑडियंस पूरी तवज्जो मांगती है। तो अब अगर आपने चार पांच जगहों पे होना है तो चार पांच जगहों की ऑडियंस आपने स्टडी की है।
जी जी सर।
जैसे मैं एक फेसबुक को लेकर ऑडियंस स्टडी करवा रहा हूं आपको कि वहां की ऑडियंस का मिजाज क्या है, वो एंटरटेनमेंट के लिए आई है। अब मैं उन्हें पढ़ाने बैठ जाऊं, नो। अच्छा, एंटरटेनमेंट कहते किसे हैं? एंटरटेनमेंट के माना सॉन्ग्स नहीं है, एंटरटेनमेंट के माना कोई मूवी नहीं है। मेरे जहन में मेरे जहन में ये हाल है कि वो एंटरटेनमेंट के माना वर्ड सुन के I just jump on such kind of a things. Entertainment उस चीज को कहते हैं जिससे मेरा दिमाग लज्जत महसूस करे। This is entertainment. तो किसी के लिए बुक का पढ़ना एंटरटेनमेंट होती है, किसी के लिए कोई वीडियो देखना होती है, किसी के लिए, अब हर एक की अलग अलग एंटरटेनमेंट है। तो जो भी शख्स आया वो है इस मूड में, नहीं वो कुछ चीज खरीदने के लिए नहीं आया और वो कोई चीज पढ़ने पढ़ाने के लिए नहीं आया। अब अगर मैंने ये बात समझ ली, अब मैंने अपने बिजनेस के लिए फेसबुक को यूज करना, आप कहते हैं आप Training इंस्टीट्यूशन है, आप फेसबुक यूज करें, तो मैं क्या करूंगा, मैं इसको सोचूंगा कि मैं फिर एंटरटेन कैसे करूं इनको Training से। तो मेरी मेरा थिंक टैंक बैठे और वो ये सोचे कि Training से एंटरटेन कैसे कर सकते हैं, एंटरटेनिंग Training कैसे बन सकती है। क्लियर हो गई बात? ये ये स्टडी है। अब यहां पर जो मैंने आपसे ये स्लाइड्स शेयर किए हैं, इनमें मैंने आपको सोशल नाइन टाइप के सोशल प्लेटफॉर्म्स शेयर किए हैं। Nine social platforms, their audience, usefulness for business. तो सोशल ऑडियो ऑडियो प्लेटफॉर्म्स जहां पे लोग बात करते हैं, कुछ मैसेज करते हैं, वो ये हैं: Spotify, Twitter spaces, club house. और यहां किस लिए इस्तेमाल करते हैं जी? Listening to live conversations on specific topic, इसलिए ये इस्तेमाल होता है। और मेरा बिजनेस उसको कैसे इस्तेमाल कर सकता है, क्लियर हो गई जी बात कि मेरा बिजनेस उसे कैसे यूज कर सकता है। इसको हमने देखना है, याद नहीं करना। मुझे आपकी मेमोरी का टेस्ट नहीं लेना है किसी भी वक्त में कि जी आपका माशाल्लाह हाफजा बहुत अच्छा है, आपने सारा कॉपी कर दिया। सॉरी, आपने अंडरस्टैंड क्या किया। तो will have a live quiz on Monday इंशाल्लाह, और उसमें आपने इसको देख लिया होगा और आपसे मैं एक सिनेरियो दे दूंगा आपको। उस सिनेरियो में आपने ये बतलाना होगा, जैसे मैंने आज सिनेरियो दी, मैं Training वेंडर हूं और मैं किन प्लेटफॉर्म्स पे करूं, तो आपने वो बतलाना होगा कि अच्छा ये प्लेटफॉर्म है जो यूज करें। बताना आपने एक होगा टॉप, जिसको आप समझते हैं this one is the top platform, इसको आपको इस्तेमाल करना चाहिए फॉर this, और उसकी रीजनिंग, वो रीजनिंग मैंने यहां लिख के दी हुई है आपको, इसमें से वो जवाब निकल आएगा। लेकिन ये आपने लिख देना है, नो, जो आपको समझ आई भी होगी वो लिख दें। लैंग्वेज बैरियर अगर कहीं पे हो उर्दू इंग्लिश का, तो you can answer in Urdu, no issue at all. Clear हो गई बात? क्योंकि Digital Marketing में हमारा ये कंसर्न नहीं है कि आपकी लैंग्वेज बैरियर को हम आपकी Learning में रुकावट बना दें। तो समटाइम्स अगर कोई शख्स समझ रहा हो लेकिन अच्छी अच्छी साफ सुथरी उर्दू लिखे, अगर उर्दू में जवाब देना हो, प्रेफर करे इंग्लिश में करे, प्रेफरेंस इंग्लिश की है। लेकिन अगर कोई शख्स समझता है मैं बात को कह नहीं पा रहा उस तरह से ग्रिप के साथ में जो मैं कहना चाहता हूं एक्सप्लेन करते हुए, तो उर्दू में कह दे। क्लियर हो गई जी बात? अच्छा, तो ये आपने इसको जरा स्टडी करना है जी हर प्लेटफॉर्म को। यूट्यूब है, टिकटॉक है जी, इंस्टाग्राम स्टोरीज हैं, रील्स हैं, फेसबुक वॉच है। अब ये हमारे कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं जी? वीडियो प्लेटफॉर्म्स हैं हमारे। तो इनको किस लिए इस्तेमाल कर सकते हैं? अब मैं Training इंस्टीट्यूशन हूं, मुझे टिकटॉक पे जाना चाहिए, क्यों? इसी से मैं निकालना चाह रहा हूं कि उसको फायदा कैसे उठाऊं। वहां पे एक ऑडियंस है एक तरह की, उनको मुझे, मैं देखूंगा कि मैं कोई ऐसा कंटेंट तैयार कर सकता हूं कि मैं उनको ग्रैब कर लूं। क्लियर हो गई बात? ये बहुत मेहनत तलब बात होती है, it's not an easy thing. इस कंटेंट को सोचना, कंटेंट बनाना आसान काम नहीं होता।
क्योंकि वो हर एक कर रहा है ना, आजकल वो बच्चे बच्चे कंटेंट बना रहे हैं, तो वो उससे वो लग रहा है कि शायद कंटेंट बनाना ये भाई हाँ बाग में फिर ली और मूवी बन गई और वो कंटेंट बन गया। कंटेंट बहुत केयरफुली करने वाला काम है। कंटेंट पूरी, अगर बड़ी बात मैं कहूं तो नेशंस को ड्राइव करते हैं कंटेंट। ये पहली जितने हिस्ट्री में जितने लिखने वाले लोग होते थे इनको कैद में डाल दिया जाता था, पोइट्स को, बड़े बड़े राइटर्स को, ये अक्सर जिंदगी कैद में गुजरी है। क्यों? कंटेंट क्रिएट कर रहे थे ये। तो इतना नेशन वाइड इतना इफेक्ट होता है कंटेंट का कि उनको कैद करवा दिया जाता था कंटेंट वालों। एनी how, सो आपसे रिक्वेस्ट ये होगी कि इसको आप अच्छे तरीके से थ्रू करेंगे और फिर हम उस क्वेश्चन का आंसर करेंगे अपने माना में कि इसलिए हमें इस प्लेटफॉर्म को यूज करना चाहिए इस सिनेरियो में। क्लियर हो गई बात? इसमें कंफ्यूजन तो कोई नहीं है। We just going for the namaz break, और नमाज के बाद में हम जब कनेक्ट होते हैं जी, we are jumping on Hashnode dot com. हमारे कोर्स में हमें साइट रिक्वायर्ड होगी, तो ई कॉमर्स साइट और that kind of site, इंशाल्लाह उस पर तो हम बाद में जाएंगे। लेकिन जैसे अभी आप एक साइट आपको रिक्वायर्ड थी, इन मोशन ने उसने कह दिया इलेवन टू ने कि जी साइट आपके पास है तो बताइए। अब उसकी सोल्यूशन क्या है हमारे पास? वो साइट किस तरह की साइट है जिसको वो डिमांड कर रहे हैं हमसे?
सर जो आपने इमोशन का बताया था ना, आपने कल जाने से पहले ही बता दिया था कि वो किसी के साथ एफिलिएट होगी और फिर वहां पे आपको भेजेगी साइट पे, आपने उधर लॉगिन करके उस कंपनी को ऐड करना है, ठीक है। लेकिन सर जो हमने जब उस पे गए ना इम्पैक्ट रेडियस के ऊपर, वहां पे सारा कुछ बन जाता है सर, वेबसाइट ना भी हो तब भी चल जाता है क्योंकि वो सोशल मीडिया अकाउंट यूज कर सकता है। लेकिन सर जब वो डोमेन मांगता है ना, वो डोमेन का email I D email I D मांगता है, वो सर डोमेन तो परचेज करनी पड़ती है। तो ये सर आपको पहले ही पता था।
हाँ तो उससे गुजर। अच्छा देखिए, ये आपको इसका जवाब हम पहले दे चुके हैं इन सेशन स्टार्ट सेशन के। एक्चुअली इससे गुजरना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अब आप बता सकते हैं पांच सात लोगों को कि जी ये होगा, एफिलिएट में जाएंगे तो ये तैयार करके चले जाइए।
बिल्कुल सही बात।
उस सारी चीज प्रोसेस से नहीं गुजरेंगे तो आपको नहीं मालूम होगा। तो प्रोसेस से गुजरना, अब उसकी एक रिक्वायरमेंट अक्सर जो पेश आती है, हमें जो साइट चाहिए होती है वो साइट किस तरह की चाहिए होती है, वो ब्लॉग होता है।
Yes sir.
Affiliate के लिए, एड्स के लिए।
Yes sir. Sir blogging का ऑप्शन आया वहाँ पे।
तो हमारे पास में अक्सर जो साइट होती है वो ब्लॉग होती है। ब्लॉग ऐसी ब्लॉग एक पर्सनल वेबसाइट होती है जो एक इंटरेस्ट के अराउंड क्रिएट की जाती है, या अपने पर्सनल इंटरेस्ट के अराउंड में क्रिएट की जाती है, या ऐसे दोस्तों के साथ जो सेम इंटरेस्ट में फॉल करते हैं उनके लिए क्रिएट की जाती है। I am just sharing one of the blog. ये एक ब्लॉग है जो मैंने आपसे शेयर कर लिया। इसको आप स्क्रॉल आउट करेंगे तो you find out कि इसमें बहुत सारे आर्टिकल्स हैं मुख्तलिफ, how to make a gymnastic. अच्छा, यहाँ पे <clears throat> इसको मेरे साथ जरा बहुत अच्छे तरीके से समझिएगा जो मैं आपको इसमें आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ। वर्ल्ड्स अल्टीमेट डॉट नेट, कोई एक रैंडम मैंने साइट ब्लॉग ले लिया। This blog is making uh, around thousand dollars monthly
One thousand.
Ji, and with a very हाँ जी लिंक से एफिलिएट से एफिलिएट से।
sir सिर्फ links add करें, सिर्फ लिंक्स ऐड करें।
अब इसमें आप ये देखिए, यहाँ एक लिंक है, कुछ लिंक्स आपको दिखाई देंगे जो इंटरनली जा रहे होंगे। तो I click on, हम डिस्कस कर रहे हैं एक ब्लॉग को। यहां तक आप लोग सब मेरे साथ कनेक्टेड हैं और स्क्रीन भी आपके लिए विजिबल है।
ओके, हम यहाँ पे आपसे शेयर कर रहे हैं कि एफिलिएट मार्केटिंग किस तरह से हम यूज कर रहे होते हैं और एफिलिएट के लिंक्स किस तरह से लगाते हैं। ये एक लिंक एफिलिएट लिंक है जो किसी एक साइट की तरफ हमें ड्राइव करके लेके जा रहा है, U S A gym dot O R G. तो या तो ये कोई प्रोडक्ट बेच रहे होते हैं, अब ये लिंक कोई प्रोडक्ट नहीं बेच रहा, यहाँ इस लिंक पे कोई प्रोडक्ट नहीं है। क्लियर हो गई बात? तो ये यहाँ पे ये लिंक सेल होता है और इस लिंक की वैल्यू इस साइट के लिहाज से अप्रोक्सीमेटली हंड्रेड डॉलर्स होती है। It's another मैंने स्टडी कि वो ये सेल किस वजह से इतनी प्राइस पे सेल होता है। लिंक हर साइट से क्या सेल लिंक इतनी प्राइस का सेल होता है? नो, उसकी एक पैरामीटर जिसको मेजर किया जाता है वो होती है उस पर ट्रैफिक, डेली ट्रैफिक कितनी है यहाँ पर आने वाली, और कुछ और पैरामीटर्स भी होते हैं जिस पे मेजर किया जाता है, लेकिन one of the top parameter is कि यहाँ पे आने वाली ट्रैफिक कितनी है डेली, उसकी बिना पे ये फैसला होता है कि इसका लिंक कितने में सेल होना है। तो इस साइड से जो लिंक एक सेल होता है फॉर वन मंथ वो अप्रोक्सीमेटली हंड्रेड डॉलर्स का होता है। सो, अपने एक आर्टिकल में एक लिंक दे देना, मेरा कोई एफर्ट लगता है इसमें? क्लियर हो गई बात? इस पे हमारा कोई एफर्ट नहीं लग रहा ना, हमने बस ठीक है एक आर्टिकल लिखा हुआ उसमें एक लिंक दे दिया। राशिद, आपका कोई क्वेश्चन है?
जी सर, आपने इसका कहा ना कि हंड्रेड डॉलर तक होगा जी, हंड्रेड डॉलर क्या पर डे के हिसाब से या मंथली, क्या इसका?
नहीं, ये पर Month, per month
Thank you.
जो ये ब्लॉगिंग के लिंक्स होते हैं ये मंथली होते हैं, ninety nine point nine percent cases. कभी कभार ऐसा होता है हम कहते हैं नहीं यार मैं अफोर्ड नहीं करता हूँ हंड्रेड डॉलर्स, लेकिन मुझे लिंक चाहिए, तो उसमें फिर समटाइम्स ऐसा कि ठीक है हम वन वीक के लिए दे देते हैं आपको फिफ्टी डॉलर्स में, इस तरह की कुछ डील आउट हो जाती है। लेकिन ओके, इस तरह से हम एफिलिएट लिंक्स लगते हैं जी दरमियान में, चाहे वो एफिलिएट अगर प्रोडक्ट सेल होनी है तो प्रोडक्ट के, नहीं तो साइट के लिंक्स। तो ये हमें अंडरस्टैंड हो गया जी। अब इसके लिए मेरे पास ये कंटेंट होना चाहिए। सो, अगर मेरे पास कुछ कंटेंट है तो it's wonderful. अगर मैं खुद थोड़ा सा कंटेंट क्रिएट कर सकता हूं, कंटेंट बना सकता हूं, तो मुझे शुरू करना चाहिए।
तो मुझे जरा कमेंट कीजिएगा कि हम में से कितने दोस्त हैं जो कि ये थोड़ा सा हौसला कर सकते हैं कि जी इंशाल्लाह we can start a blogging site. आप कर लेंगे, आप भी कर लेंगे, मैं साफ कर लोगे? करने वाली मैंने चेक करनी है, आज से ना करनी वो अभी भी ना कर ले। आपका बताइए, अवेयरनेस है कुछ आपको चीजों से? आज स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन इससे तो अवेयरनेस है ना, कंटेंट लिखना जो होता है, कंटेंट उसके तरीके भी हमारे पास मौजूद हैं। कंटेंट लिखते कैसे हैं, हाँ, वो उसकी कोई मुश्किल बात नहीं है वो। हाँ, अच्छा क्रिएटिव कंटेंट मुश्किल बात है, लेकिन सिर्फ कंटेंट मुश्किल बात नहीं है। बाकी चार लोगों के क्या राय है यहाँ पर?
लिखेंगे इंशाल्लाह सर।
हाँ ओके, जरा मुझे ऑनलाइन बताइएगा जी। You can you can you can. अच्छा, अब मैं काउंट तो नहीं कर पाऊंगा कि कौन कौन मुझे कह रहा है कि जी I can. ये आप मुझे जो साइट्स ना जी, एक्चुअली मुझे सारे सब साइट्स भेजेंगे करने के बाद में, तो हम इसके लिए यहां पर पहुंचे हैश नोड पर। हम जो हैश नोड पर आए हैं इसलिए आए हैं। तो आप दोस्तों को करना यह है कि जब आप हैश नोड पर आएंगे तो यहाँ पे हैश नोड पे आपको साइन अप की ऑप्शन नजर आ रही होगी। हैश नोड स्लाइड से एक्सप्लेन कर देता हूं कि ये क्या कर रहा है। Hashnode itself is a blogging site. इन्होंने कमाल की बात की, इन्होंने कहा ओके हम हैश नोड हैं, हम ब्लॉगिंग कर रहे हैं, यहां पे लोग आके अपनी राइटअप्स कर सकते हैं। वो राइटअप्स हैश नोड के तौर पे शेयर कर दें, पब्लिश हैश नोड पे कर लें, it's their choice. वो चाहते हैं हैश नोड पे नहीं पब्लिश करना मैंने, लेकिन मैं क्रिएट यहीं पे कर रहा हूं, कंटेंट को क्रिएट पे यहीं पे कर रहा हूं, लेकिन मैं हैश नोड पे यहां पे नजर नहीं आएंगे वो आपको। क्लियर हो रही बात? पब है यहीं पर, वो एनवायरनमेंट इनकी इस्तेमाल कर रहे हैं लेकिन यहां पर नहीं है। जैसे my self, अब यहां मैंने क्या किया, मैंने दो काम किए। एक काम ये मैंने किया कि हैश नोड पर अपनी साइट को क्रिएट किया, और दूसरा काम ये किया कि मैंने अपनी सेपरेट डोमेन खरीद ली अपने नाम से, उसको यूज करना शुरू कर दिया। तो ऐसा यहाँ पे ऑप्शन मौजूद है कि आप अपने नाम की डोमेन भी ले सकते हैं। अदरवाइज नाम क्या होता, Qasim Nadeem dot Hashnode dot com, ये भी हमने बनाना है इंशाल्लाह।
तो now we can jump on. Speed check कर रहे हैं यहाँ पे आप, कितनी जबरदस्त स्पीड है चीजों की।
सर मतलब कि हमें ज़्यादा ब्लॉगिंग साइट ही बनानी पड़ेगी।
ये पावर यूज करें, इस स्पीड की जो साइट है ना वो एक्चुअली कन्वर्ट करवाती है। इस स्पीड की साइट बनाना, कम से कम ये साइट डेढ़ से दो लाख कॉस्ट करती है। तो from the Hashnode is a gift to me. अगर मैं अपने लिए समझूं तो इस स्पीड की वेबसाइट अगर मैं खुद बनाने, क्योंकि I am a developer, तो अगर मैं खुद बनाने की तरफ जाऊं तो मेरा तकरीबन एक महीना सर्व होगा to create such a site. इस पे इतना काम हुआ हुआ है जो कि मिनट्स में, यहां पर अभी हम next ten to fifteen minutes में हम अपनी साइट बना चुके होंगे। अच्छा जी, वेयर टू स्टार्ट।
इसमें सर आपने कितने की होस्टिंग और ये जो आपने डोमेन ली, क्या चार्जेस थे, कोई आइडिया दे सकते हैं?
डोमेन के चार्जेस होते हैं जी, डोमेन तो हर डोमेन के चार्जेस क्योंकि डॉट कॉम के, डॉट नेट के अलग अलग चार्जेस होती हैं। ये आपको अप्रोक्सीमेट को ट्वेंटी डॉलर्स के करीब जनरली जो स्टैंडर्ड डोमेन्स है ना वो कॉस्ट करती हैं, domain name
पर per year
per year. और होस्टिंग वगैरह तो हैशनोड इसीलिए आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं कि it's free, Hashnode is.
unlimited unlimited.
तो यहाँ करते कैसे हैं हम वो करने जा रहे हैं, क्योंकि मुझे आ, मैं ये चाहूंगा कि थ्रू आउट अगर आपकी कोई और वेबसाइट नहीं बनती और कुछ नहीं बनता तो हमने क्योंकि अभी फेसबुक पे जाना है, प्रमोशंस और एड्स और ये सारी बातें होनी है, तो कहीं किसी जगह पे हो रही हो वो वो रिजल्ट ओरिएंटेड जगह हो, तो हमने ये एक जगह इस्तेमाल कर ली, तो आप ये जगह इस्तेमाल कर लीजिएगा। क्लियर हो गई जी बात? अच्छा, कुछ दोस्त मुझे दिखाई दे रहे हैं, कुछ बहुत सारे दिखाई नहीं दे रहे। तो जो बहुत सारे दिखाई नहीं दे रहे उनसे भी रिक्वेस्ट है, आपको हमने सेशन में इसलिए इनवाइट नहीं किया कि आप परेशान होंगे, आप परेशान करेंगे इसलिए इनवाइट किया है। तो हमने, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ इतनी है कि हमने कोशिश करनी है टू do something, तो इंशाल्लाह ये सही सही बहुत कुछ हो जाएगा। तो अगर आप अभी सिंक्ड हैं, अच्छा जी, तो मैंने अपने लॉगिन से लॉग आउट कर लिया तो मैं स्टैंडर्ड स्क्रीन पे चला गया।
सर काइंडली वाईफाई का बताइए सर पासवर्ड।
कोई नहीं,
कोई भी नहीं है।
लाइट लगी और डिस्कनेक्ट हो गया।
अच्छा
सर फिर मशीन भी कैसे?
अच्छा जी। सो आप यहां पर होम पर आ गए, राइट की ऑप्शन आ रही है स्टार्ट अ टीम ब्लॉग। हमें टीम ब्लॉग स्टार्ट नहीं करना। यहां पे ये एक आइकॉन दिखाई दे रहा है आपको लेफ्ट टॉप कॉर्नर पे, इस पे when you click over तो साइन अप और लॉग इन। मेरी बना हुआ तो मुझे मैं लॉग इन कर लूंगा, और नहीं बना हुआ तो I just go for the sign up. यहां पे कुछ ऑप्शंस आ रही हैं, continue with the Google account, continue with the LinkedIn, continue with the GitHub और कंटिन्यू विद the Facebook. इन तीन का नाम आपने सुन रखा है, गिटहब का नाम पॉसिबली आप लोगों ने नहीं सुना। ये जगह है डेवलपर्स की, यहाँ पे डेवलपर्स अपने कोड्स को रखा करते हैं, डेवलपमेंट कोड्स को रखा करते हैं। ये एक कॉमन रेपोजिटरी है, एक ऐसी दुनिया भर के लिए एक जगह बना दी गई है जहां पे लोग अपने कोड्स रख लेते हैं। अगर कोई टीम काम कर, टीम से माना ये कि तीन चार डेवलपर्स मिलकर एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, तो वो अपने जो प्रोजेक्ट के कंटेंट है, वो प्रोजेक्ट है, वो यहाँ पे रख लेते हैं ताकि इजीली शेयर हो सकें। आपको ये मालूम है इस वक्त में रिमोटली वर्क बहुत ज्यादा हो रहा है। एक डेवलपर उस प्रोजेक्ट पे काम कर रहा है फ्रांस से, एक डेवलपर काम कर रहा है यू एस से, एक यू के से, तो वो सारे, अब ये तो नहीं कि जी वो कोड हर वक्त में, तो ये कॉमन रेपोजिटरी है, वो कोड यहाँ रखते हैं। तो जिसको जो वो काम करना होता है तो पुल कर लेते हैं यहाँ से कोड को, और जब काम कर लेते हैं तो पुश कर देते हैं वापस। तो सबको एक ही कोड मिल रहा होता है दुनिया भर में। So it it is a place जहां पे कोड, और अगर आप डेवलपमेंट से कहीं तारुफ आपको है तो गिटहब से तारुफ और ताल्लुक जरूर होना चाहिए। ओके, तो उनका जी लॉगिन गिटहब का भी चल जाएगा अगर आपने किया, आपके पास में है, और अगर कोई एप्पल का लॉगिन है तो वो भी इस्तेमाल हो जाएगा। तो फाइव तो उन्होंने ऑप्शंस दे दी। इसके अलावा कहा कि अगर नहीं है इनमें से कोई भी आपके पास तो आप फिर कंटिन्यू विद the email, तो कंटिन्यू विद the Google. मैंने गूगल पे लॉगिन किया हुआ है, गूगल से मैंने कंटिन्यू कर लिया। उसने कहा अच्छा बताइए कौन सा अकाउंट है, मैंने कहा जी ये अकाउंट है मेरा। ये आप लोग मेरे साथ कर रहे हैं, जरा मुझे बताइएगा, और I go with my speed.
जी वंडरफुल, अगर आप लोग कर रहे हैं तो I just change the name, क्योंकि उसने इससे उठा लिया ईमेल आईडी से नाम। Now pick a user name, कोई भी यूजर नेम आप रख लीजिए,
यस
याद भी रखना है बाद में वो, ठीक है, हाँ इंशाल्लाह। ओके, तो उसने कहा जी कांग्रेट्स, this is available. अपने से मुतालिक कोई एक टैगलाइन उनको चाहिए। आप डेवलपर हैं, क्रिएटर हैं। Next, okay ji, what brings you to Hashnode? मैं एक रीडर हूं, रीड करना चाहता हूं, इसलिए आया हूं, तो अपना अकाउंट उसके लिहाज से बना लूं। I am here to browse and read. Clear हो रही जी बात? या मैं राइटर हूं तो मैं अपने लिए अपना ब्लॉग बनाना चाहता हूं तो मैं राइटर हूं। <clears throat>
तो ये जो टैगलाइन है इसमें क्या लिखना, मतलब कि जिससे रिलेटेड हम अपना इंटरेस्ट लिखना है।
जी, अपना इंटरेस्ट, अपने बारे में कोई बात। अच्छा जी, उसने कहा अच्छा राइटर आप हैं तो आप किस तरह के राइटर हैं? I write casually, professional writer हूँ, I am new to blogging, I write casually.
YouTube blog.
अच्छा, अब वो कह रहा है जी नाम बताएं, आप किस नाम से पब्लिक में जाना चाह रहे हैं। ये वो डोमेन नेम है। ये वो पॉइंट है जहां पर दो ऑप्शंस हैं कि यहां पे डोमेन बना लीजिए या अगर आपके पास अपनी डोमेन है तो उसे कनेक्ट कर लें। मैप my custom domain, अगर मैंने अपना डोमेन नेम खरीदा हुआ है तो मैं उसे कनेक्ट कर दूंगा, और अगर अभी नहीं है तो बाद में किया जा सकता है। ओके, जबरदस्त हो गया। और हेयर नाम नाम रखो,
Sir
कोई नाम यहाँ पे। Okay, issue starts.
sir
हम्म
connect pro available नहीं है।
तो फिर आप क्या रखेंगे? <laughs> ओके, अच्छा, जज़ाकल्लाह भाई। Okay ji, it's a gift from a student जी, हमारे क्लास में है, उन्होंने कहा जी कनेक्ट प्रो, उन्होंने ढूंढ के हमें नाम दिया है। So now public knows us as Connect Pro. Next ji, you are all set. तो डैशबोर्ड है, और अगर आप इसके अलावा, क्योंकि मैंने जीमेल को इस्तेमाल किया है तो उसने इसलिए, और मैं लॉगिन हुआ हुआ हूँ इसलिए उसने मुझसे और वेरिफिकेशंस नहीं मांगी, अदरवाइज वेरिफिकेशंस करवाता है ये। आपको वेरिफिकेशन की ईमेल आएगी और आपको उसको बैक करना होगा। ये एक्चुअली पासवर्ड यहाँ नहीं ले रहा होता, ये सीधा आपको ईमेल करता है, ईमेल से ही आपको रिप्लाई देता है। तो गलत ईमेल इस्तेमाल करने की गलती नहीं करेंगे। ओके, ये डैश जी पूछिए जी, फरमाइए
Sir, sorry for interrupting you.
जी, फरमाएं
Uh, sir, uh, they are asking from the client that what you can do for us. तो फिर इसमें हम क्या कुछ मेंशन कर सकते हैं ना कि हमारी एबिलिटीज क्या है, हम क्या कुछ कर सकते हैं।
जी। एबिलिटीज बता दें, कोई भी चीज बता दें, ये सारी रीडू हो जाएंगी चीजें। ये एक इनी फर्स्ट स्टेप है।
Okay, thank you sir.
हाँ, ये ये रीडू हो जाएंगी। ये एक्चुअली आपको अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहा होता है। ये जो डेटा कलेक्शन होती है, ये इसके ऊपर में एक्चुअली इन्होंने फैसला ये करना होता है, बहुत सारे स्टैट्स ड्राइव होते हैं, एक हमारे साथ किस तरह के लोग कनेक्टेड हैं। ये जो आपको फ्री सर्विसेज दे रहे हैं, मैं कह रहा हूं कि अल्टीमेट सर्विस है। आपने स्पीड में आपको दिखा चुका हूं कि कितनी फास्ट स्पीड है इसकी। इतनी फास्ट स्पीड की एनवायरनमेंट क्यों दे रहे हैं भाई? वो जो मुझे कॉस्ट डेढ़ दो लाख रुपए कॉस्ट करता हो, मुझे क्यों फ्री में दे रहे हैं? सोचते नहीं आप?
तो they have to be earn ना। तो इसकी पूरा एक बिजनेस प्लान डिजाइन होता है कि उन्होंने कहां से कमाना है। तो data selling is one side, तो मेरे से इतनी डिटेल डेटा लेकर डेटा सेल कर दिया जाता है मेरा, तो इसलिए वो पूछ रहे हैं, तो ज्यादा मसला नहीं है। Okay ji, so this is my dashboard. Dashboard मैंने ओपन कर लिया। अगर मैंने अपनी साइट देखनी हो तो this is my site और नेक्स्ट is next.
अच्छा सर, जो ऐसी साइट्स होती हैं जैसे ये हैशनोड है, अब इसमें मतलब कि मिलियंस ऑफ यूजर्स होंगे, ठीक है, तो सर इनको मोनेटाइजेशन के पैसे मिलते हैं?
हम्म जी, कहाँ से?
मतलब कि जैसे सर कोई भी ब्लॉग ब्लॉग है, एक तो आपने कहा ना लिंक पेस्ट करके वो पैसे कमाते हैं, कुछ सर ब्लॉग ऐसे होते हैं कि उन ब्लॉग्स पे जब क्लिक्स जाते हैं, लोग उनको व्यू करते हैं, तो उनको मोनेटाइजेशन के पैसे मिलते हैं।
हाँ देखिए, दो तरह के पैसे होते हैं। एक होते हैं इंप्रेशन के पैसे। आ, आपने देखा रोड के ऊपर में बैनर्स लगे हुए होते हैं, उस बैनर के वो फ्री में लगते हैं। एक बैनर के ऊपर में मिनिमम अगर वो टू बाय थ्री का या टू बाय फोर का होता है तो उस पर कॉस्ट आती है तकरीबन कोई पाँच सौ रुपये। अगर तो सौ लगे हुए हैं तो इसके माना ये पचास हजार आपके लगे हैं। अच्छा, तो उस पे होता क्या है, एक शख्स देख के गुजर जाता है, उस पर देख के गुजर जाता है सिर्फ एक शख्स।
Excuse me sir.
जी
सर जो स्टेप फोर था वो एक दफा रिपीट कर दें।
जी, मैं सिर्फ ये क्या, हमारा क्वेश्चन ये था यहाँ पर कि ये लोग पैसे कैसे अर्न, पैसे कैसे कमाए जाते हैं जी, इस तरह की एनवायरनमेंट से, जो हैश नोड है या इस तरह की ब्लॉग्स हैं, उससे पैसे कैसे, सिर्फ क्लिक्स पे पैसे होते हैं, लिंक्स पे पैसे होते हैं या और भी। तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि इंप्रेशन के पैसे भी होते हैं। उसकी मिसाल मैंने दी कि वो एक जो बोर्ड्स आप रास्ते में लगे हुए देखते हैं, उन पर सिर्फ एक बंदा देखता ही तो है, उसकी कॉस्ट पांच सौ रुपए आती है और देख के चला जाता है। आपको ये भी नहीं मालूम होता कि वो देखने वाला कौन था, और वो यहाँ पे तो आपको सारी इंफॉर्मेशन मिलती है किसने देखा। फेसबुक पे इंशाल्लाह जब हम जाएंगे तो वहां पे जब इनसाइट्स को इंशाल्लाह स्टडी कर रहे होंगे तो वहां आप देखेंगे किस वक्त में आके देखा था उसने।
Yes sir. Sir वो उस टाइमिंग के हिसाब से भी लोग पोस्टिंग करते हैं।
जी, तो इस तरह के बहुत सारी बातें वहां पर हैं। यानी हमें पता चल रहा है जी अच्छा मर्द देख रहे हैं, औरतें देख रही हैं। अब बाहर बोर्ड लगा हुआ है, मुझे क्या पता मर्दों ने देखा था औरतों ने देखा था, I don't know. तो मैं कोई उस पर रिजल्ट क्रिएट कर सकता हूँ? कुछ भी नहीं। लेकिन यहाँ तो मेरे पास सारे स्टैट्स आते हैं। सो ये डेटा जनरेशन बहुत बड़ा काम है, डेटा डेटा का बिजनेस बहुत बड़ा है इस वक्त में। एनी how जी, ये थोड़ी सी यहाँ पे पूछ रहा है जी, ओके स्टेप वन में पूछ रहा है जी give your give your blog a name.
तो ये स्टेप्स आप कर रहे हैं जी फास्टली, इसमें कोई चीज ऐसी तो नहीं जो रुकावट बनी हुई है और आप इसको नहीं कर पाएंगे। कलर कौन सा यूज करना है, ब्लॉग का स्टाइल क्या होगा, तीन स्टाइल्स आपको नजर आ रहे हैं, मैगजीन, स्टैक्ड और ग्रिड, तो जो आपको अच्छा लगे। सर्च टैग्स, आपका ब्लॉग जब कोई सर्चिंग करे तो आपका ब्लॉग किस तरह की सर्चिंग में आए, तो यहाँ पे चूज ये करना होता है कि आपका कंटेंट किस तरह का होगा, यहाँ पे किस तरह की चीजें आप यहाँ पर रखेंगे, कंटेंट क्या डालेंगे। अब फॉर एग्जांपल हमने कहा कि जी marketing, sorry marketing, email marketing, digital, digital से कोई चीज नहीं मिली, social, social and social media, तो ये हम टैग्स ऐड कर रहे हैं जी। इनका क्या रोल है फिर से जरा शेयर कीजिएगा, इनके थ्रू हमें पता चलेगा इन टैग्स से जब कोई सर्च कर रहा होगा तो इन टैग्स के अगेंस्ट हमारा ब्लॉग दिखाया जाएगा।
तो वो लाइक कीवर्ड्स।
हाँ, कीवर्ड्स कह लीजिए। तो मैंने कुछ कर लिए और कहा कि जी subscribe to personalise newsletter, कि उनकी तरफ से न्यूज आ जाए करे, मैंने कहा नहीं आए, फिनिश। ओके, वापस हमें हैश नोड डॉट कॉम पे ले आए एंड here we have वो जो चेंजेस हम कर कर आए हैं वो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। अब कंटेंट हमारे पास कोई नहीं है, कंटेंट यहाँ पे किस तरह से ऐड करेंगे, यहाँ पे आर्टिकल्स की ऑप्शन दिखाई दे रही है आपको, तो यहाँ पे लिस्ट कर देता है जो भी आर्टिकल्स आपने लिखे हुए होते हैं। अब हमारे केस में तो कोई आर्टिकल नहीं है क्योंकि हमने तो कुछ नहीं लिखा अभी तक। सो राइट, अब टाइटल दीजिए, Social platforms, tell your story. अब स्टोरी तो हमारे पास है नहीं, तो हम
सर डैशबोर्ड कहाँ से ओपन किया आपने, बताइए।
जी मैंने यहां से अपना कंटेंट उठा लिया। जहां पे आपका ये टैब होगा ना, यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे ये, तो यहाँ पर आपको हैश नोट पे चले जाइए, अगर यहाँ पे ना आ रहा हो तो यहाँ प्रोफाइल दे रहा है, ये कर लीजिए। लॉगिन अगर हुआ हुआ होगा तो
यस।
तो ब्लॉग डैशबोर्ड। अच्छा जी, social platforms, video social media platforms and formats, example used for how businesses can get the benefit.
तो ये अभी तो आपने अपनी फाइल से उठाया, लेकिन वैसे कॉपीराइट इशू नहीं हो गया।
हाँ होंगे, ये तो मेरा अपना ही है, करीब करीब, पूरा नहीं लेकिन करीब करीब मेरा अपना ही है वो। आ, अब इसका तरीका मैं इंशाल्लाह भी अर्ज करता हूँ, ये कॉपीराइट वाले इशू को मैं इंशाल्लाह आपसे डिस्कस करता हूँ करते क्या है।
ओके जी, ये लिख लिया, ये मैंने बोल्ड किया तो उसने इस तरह से इसको मार्क कर लिया। तो जी ये कुछ एडिटिंग, और यहाँ पे अब कवर पेज मुझे चाहिए, तो चूज एन इमेज, रेलेवेंट नहीं है, एनीवे जस्ट पब्लिश में आएंगे। ओके, ये तो नहीं है रेलेवेंट। ठीक है जी, कंटेंट ऐसे बनता है कि अगर रेलेवेंट इमेज नहीं मिलता तो इमेज को लेकर अपना टेक्स्ट चेंज कर लेते हैं। ओके जी, अब यहाँ पे कुछ चीजें नजर आ रही हैं हमें। ये स्लग नजर आ रहा है जी, कोई भी पीछे रह गया हो तो प्लीज मुझे चैट में बता सकता है ताकि मैं,
आ, सर आप कंटिन्यू रखें और बाद में एक दफा रिपीट कर दीजिएगा लास्ट में दो मिनट में।
ठीक है, अच्छा जी, और कुछ? ओके, जो कंटेंट बनाने का स्टेप है वो रिपीट चाहते हैं। ये जो स्लग है, स्लग कहते हैं जो यू आर एल यहाँ पे नजर आती है हमें, उसे स्लग कहते हैं। तो हमने कहा कि क्या चाहिए आपको, मैंने कहा जी डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, इसको अपने लिहाज से बना लिया जाता है। इसका रोल होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में। तो इस पे क्लिक करके यहाँ पर मैंने डिजिटल प्लेटफॉर्म्स इवन फॉर की जरूरत नहीं है, ई कॉमर्स टैग्स इससे मुतालिक क्या है, डिजिटल का कुछ नहीं है हमारे पास, सोशल मीडिया, सोशल, तो इसके साथ इसके रेलेवेंट टैग्स ऐड कर दीजिए। ये जब पब्लिश पे क्लिक करेंगे ना, ये आप टॉप पे ये पब्लिश है, इस पे क्लिक करेंगे तो ये टैग्स आपके पास में आ गए। ये एस ई ओ का टाइटल, तो हमने इसी टाइटल को यूज कर लिया यहाँ पे एस ई ओ टाइटल के तौर पे। इस क्वेश्चन का आंसर इंशाल्लाह जब कमिंग में आप आएंगे तो इंशाल्लाह करेंगे कि ये टाइटल कहाँ पे दिखाई देता है। अगर मैं अभी दिखा पाया तो अभी दिखा दूंगा क्लोजिंग से पहले। और डिस्क्रिप्शन जी,
डिस्क्रिप्शन तो यहाँ से सर कॉपी करते हैं।
हाँ डिस्क्रिप्शन मैं थोड़ी सी लिख इसमें कर देता हूँ। डिस्क्रिप्शन ये होती है जी। यहाँ कह रहा है are you republishing, कोई पहले से कंटेंट है उसको पब्लिश कर रहे हैं, ओरिजिनल का यू आर एल बता दें कि जी मैं किसी का था, मैंने मैं उसको रीपब्लिश कर रहा हूं अपनी तरफ से, मैं अभी पब्लिश नहीं करना चाहता, चाहता हूं कल पब्लिश हो जाए, तो स्केड्यूल कर दें। और बैक डेट्स पे भी पब्लिश कर सकते हैं, पिछली किसी तारीख में, आज से दस दिन पहले, पंद्रह दिन पहले हम पब्लिश कर सकते हैं,
सर मतलब उस पर डेट पुरानी शो होगी और
पुरानी डेट आएगी। ये ना बंदा भूल गया होता है फिर कहता है यार नहीं हो। ओके जी, ये करने के बाद जस्ट पब्लिश।
Now we have article. अब हमारे पास एम्प्टी नहीं है, इमेज भी नजर आ रहा है and we have the article. Clear हो गई जी बात। यहाँ ऑप्शन है पब्लिश विद हैश नोड, यानी इस आर्टिकल को हैश नोड पे भी डालना चाहते हैं आप। वैसे तो इंटरनली है ही उनके पास में, लेकिन वो अपने आर्टिकल्स में लिस्ट नहीं करेंगे। अच्छा, वहां पे हम कुछ आर्टिकल्स किया करते हैं पब्लिश, ताकि हमें भी थोड़ी सी वो उनकी वैल्यू से हम बेनिफिट ले लें, क्योंकि उनकी ऑडियंस बड़ी है। अच्छा जी, मैं रिपीट कर रहा हूं, जो लोग पीछे रह गए हों जरा इसको देख लीजिएगा,
तो ये फेसबुक का सिस्टम है,
दोबारा बोलिएगा।
फेसबुक और इंस्टाग्राम यहाँ से कॉपी तो नहीं है।
कौन से फेसबुक आया
ये जैसे आर्टिकल पूरा बन गया है, अब इसका सिर्फ लिंक शेयर करेंगे।
जी? जी लिंक शेयर करिए, लिंक है आपका, और ये लाइव है, सबके लिए विजिबल है। यानी अगर आप इसमें कोई वैल्यूड चीजें करना शुरू करते हैं तो you can share with the public कि जी this is my blog और मैं यहाँ पे
सर इसका फिर यू आर एल जो है वो शेयर कर दें।
जी और शेयर करें, it's live for everyone. अच्छा जी, blog dashboard, blog dashboard में आएंगे, यहाँ पे आपके पास में अब आर्टिकल्स की समरी, तो ये एक आर्टिकल नजर आ रहा है, इसके जितने व्यूज, कमेंट्स, रिएक्शंस आएंगे वो आपको पता चलते रहेंगे फ्यूचर में। फिर से लिखना हो तो राइट पे क्लिक कीजिएगा जी। कॉपीराइट की स्ट्राइक्स आती हैं जी, प्रॉब्लम होती है, बिल्कुल नहीं करना हमने किसी के कंटेंट के साथ में, अपना ही कंटेंट लिखना है। उसका तरीका इंशाल्लाह मैं आपको अर्ज कर दूंगा कि अपने ही कंटेंट को किस तरह से करते हैं। अच्छा, अभी हमने एक एस ई ओ टाइटल लिखा था, यहाँ पे वो टाइटल दिखाई दे रहा होता है जी। जो टाइटल आप वहां लिख कर आएंगे वो टाइटल यहाँ पे नजर आएगा। डिस्क्रिप्शन बैक एंड पे होती है, सॉफ्टवेयर को नजर आती है, हमें नजर नहीं आती। हम देखना चाहें तो देख सकते हैं व्यू पेज सोर्स करके। यहाँ पे आप देखिएगा, you have to find out somewhere, तो आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। तरीका ये होता है ढूंढने का, डिस्क्रिप्शन।
तो ये डिस्क्रिप्शन आपको जो हमने वहां पे लिखी, digital platforms their use for e commerce business and promotion. कैसे किया हमने, राइट क्लिक किया और व्यू पेज सोर्स और एफ थ्री प्रेस किया कीबोर्ड से, डिस्क्रिप्शन ढूंढी और डिस्क्रिप्शन देख ली। लेकिन ये देख पाए ना देख पाए कोई कंसर्न नहीं है, सिर्फ मैंने आपको ये बतलाया कि हाँ देखा जाता है। It's more towards the development side, तो हमारा इतना ऑब्जेक्टिव नहीं है, बल्कि ब्लॉगिंग हमारा ऑब्जेक्टिव है and easy way is here. तो एडिटिंग, यहाँ पे आप पोस्ट का टाइटल देंगे, अपनी स्टोरी बताएंगे, कवर पेज अप्लाई करेंगे and when you click on publish ये एरिया ओपन हो जाएगा। यहाँ पे टैग्स बताना इंपॉर्टेंट है, एस ई ओ टाइटल और डिस्क्रिप्शन देनी चाहिए ताकि आप रैंकिंग में आ सकें, और पब्लिश कर दें फाइनली। ये स्टेप्स हैं जी इसके।
सर कवर फोटो के अलावा भी सर अगर हम मतलब कि ब्लॉग के दरमियान में अगर पिक्चर्स वगैरह ऐड करना चाहें कर सकते हैं।
जी हाँ, करते रहें, इसमें काफ़ी चीज़ें पॉसिबल होती हैं, लिंक्स हैं और कुछ चीज़ें हैं। इसको एक्सप्लोर करना आपकी अब रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अच्छा जी, बताइएगा और कुछ रिपीट चाहेंगे, क्या स्टेप्स करने हैं हमने, और आपके क्वेश्चंस हो मैं अवेलेबल हूँ।
सर।
जी फरमाइए।
सर ये जो हैश नोड के थ्रू हमने डोमेन हासिल की है सर, इसके थ्रू क्या हम कोई और चीज़ भी डेवलप कर सकते हैं और होस्टिंग भी हमें फ्री में मिल सकती है या नहीं?
नहीं, जितना कुछ है बस यही है।
सिर्फ यहाँ पे सर सिर्फ ब्लॉग ही हम
ब्लॉगिंग जी, ब्लॉगिंग के लिए है, ब्लॉगिंग एनवायरनमेंट है।
सर अगर हम कोई वेब के लिए करना चाहें तो वो कोई है सर?
जी हाँ, होस्टिंग परचेज करना होगी आपको, होस्टिंग परचेज कर लेंगे और उसको यूज कर लेंगे इसके लिए।
सर फ्री में कोई नहीं मिलेगी होस्टिंग?
ये इन पे अगर आप थोड़ा सर्व करेंगे तो इन पेज, फ्री पेज के कुछ नामों से हमें फ्री होस्टिंग्स मिलती हैं, लेकिन जनरली वो मुश्किल रहती हैं और आप एज ए बिगनर और स्टूडेंट मुश्किल रहता है आपके लिए कि आप उससे कोई यूजफुल काम ज़्यादा कर सकें, लिमिटेशंस होती हैं वहाँ पे।
ओके सर, बहुत शुक्रिया।
Welcome. जी बताइएगा क्या चीज़ रिपीट करूं? जी आंसर बताइए।
अस्सलाम वालेकुम sir.
अस्सलाम जी।
Sir four step four step repeat कर दें।
फोर्थ स्टेप कौन सा वाला जी इसमें पोस्ट में?
Yes sir.
तो पहला तो टाइटल आपने बतलाना है, दूसरा आपकी स्टोरी सेट कवर, और फिर पब्लिश पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको टैग्स बताना होते हैं। टैग्स ये कि आपका जो कंटेंट है वो किस चीज से मुतालिक है। फॉर
सर यहाँ पे सर सब डोमेन बनानी है।
यहाँ सब डोमेन कुछ नहीं बनानी होती आपने। सब डोमेन तो उसमें जब आप पीछे से आ रहे हैं वो तो उसके वो होंगे स्टेप्स, तो उसमें कोई भी नाम रख लें सब डोमेन का, आप जो रखना चाहते हैं अपने नाम से बना लें।
Sir thank you.
हाँ, उसमें कोई भी नाम आप रख लीजिए, अपना रख लें, कोई और कंटेंट रेलेवेंट रख लें, it's up to you. इजाजत है जाने की, थोड़ा सा करना जी। Anyone else?
अस्सलाम सर।
अस्सलाम जी।
सर जो हमें लास्ट आपने कल असाइनमेंट दी थी जिसको एफिलिएट वेबसाइट को हमने रीच करना था, उस पर हम ये वेबसाइट जो अभी हमने हैशनोड से ये ब्लॉगिंग की उस पर यूज़ कर सकते हैं?
जी बता सकते हैं
ठीक है, thank you.
जी, बता सकते हैं। ओके जी, अभी अभी हमें काम समझ में आ गया। अब हमने इस ब्लॉग पे जब नेक्स्ट वीक में मिलेंगे तो हमारे पास में एटलीस्ट फाइव आर्टिकल्स इस पर हों, पर डे एक आर्टिकल इस पे जाना चाहिए। नेक्स्ट जी जी फरमाइए।
Sir सर जो आपने कल असाइनमेंट दी थी ना, उसमें रिस्ट्रिक्शंस आ रही थी, वो कंपनी का नेम और वो सारा वो कुछ बता।
तो ये कंपनी का नेम अब आप यहाँ से बना लीजिए और वेबसाइट भी बन गई आपकी, वो वहाँ पब्लिश कर दीजिए। ठीक है, यही इस्तेमाल कर लीजिए। ओके जी, बस हमारी असाइनमेंट आपको समझ आ गई। मैं इसको राइटिंग में भी इंशाल्लाह आपको दे देता हूँ कि फाइव हमने आर्टिकल्स पब्लिश करने हैं और अपना जो भी आपने नाम रखा है ये आपने मुझसे शेयर करना है जी इन रिटर्न डोमेन नेम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।